हेलो नमस्कार student, welcome to innovation study channel. आप सभी का यहाँ पे स्वागत करते हैं। अपन पढ़ रहे थे एक्सरसाइज दस पॉइंट दो और इसमें हमने दस क्वेश्चन कंप्लीट भी कर लिए हैं एक्सरसाइज दस पॉइंट दो के। आज अपन स्टार्ट करने जा रहे हैं ग्यारह नंबर क्वेश्चन और बारह नंबर और तेरह नंबर क्वेश्चन इसी क्लास में रखने वाले हैं, यानी ये एक्सरसाइज इस क्लास में फिनिश हो जाएगी। पीछे वाले क्लासें आप कंटिन्यू देख रहे हो, कोई दिक्कत नहीं है। और जैसे कि आपने पीछे वाले कंटिन्यू देखी है तो ये आगे वाले क्वेश्चन आपको इजी लगेंगे। ये था, यानी एक दूसरे की कड़ी से संयोजित होते हैं क्वेश्चन, ऐसे ही नहीं डाले जाते। एक्सरसाइज में पहला क्वेश्चन और अंतिम क्वेश्चन में ही रिलेशन होता है। एक्सरसाइज दस पॉइंट एक पढ़ा है तो एक्सरसाइज दस पॉइंट दो पढ़ोगे तो उसमें उसका कुछ न कुछ भाग आपको ऐसा मिलेगा कि हाँ सर मैं ये पढ़ लिया था पहले और ये आप ऐसे कर रहे हैं। तो इस प्रकार से एक कड़ी वाइज चलता है सिस्टम। आप बीच में से क्लास देखते हैं तो मुझे लगता है कि आपके दस बीस तीस परसेंट ही समझ में आएगा, पूरा समझ में नहीं आएगा। और मैंने जो नोट्स वाली क्लास है वो मैंने बता दी है कि किस प्रकार से अपन फ्री नोट्स दे रहे हैं सभी बच्चों को, जैसे मैथ का है, साइंस का है और हिंदी ग्रामर का है, वो क्लास लगाई गई, उसमें जाके डिटेल से देख लेना। प्रत्येक क्लास में अगर डिटेल से बताएंगे किस प्रकार से प्राप्त होगा तो वो टाइम चला जाता है। तो वो क्लास देखेंगे, इस क्लास के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा और वहाँ से आप क्लास को देख सकते हैं। अब कई विद्यार्थी ये बोलेंगे कि सर प्रत्येक क्लास में नोट्स के बारे में बता रहे हैं, तो नोट्स आ, हमें कोई प्रॉफिट नहीं है उसका। हमने तो ये ऐसे ठान लिया है कि विद्यार्थियों को जैसे ऑनलाइन जितनी हो सकता है, जितना हो सकता है उतने विद्यार्थियों का अपन अपने हाथ से भलाई आ, भलाई करने की सोच रहे हैं। भी आ, कोई भी जैसे विद्यार्थी हैं नोट्स तो आ, स्कूल में भी बनवाते होंगे, लेकिन कई विद्यार्थी नहीं बना पाते या कोई लेट जाता है स्कूल में, कई टाइम महीने दो महीने के बाद में मैंने देखा है ऐसा कि कोई विद्यार्थी जाते ही नहीं है, नॉन अटेंडिंग भी पढ़ते हैं, या कई विद्यार्थी ऐसी घर की परिस्थितियां हो जाती है या कुछ माहौल बन जाता है कि वो महीने डेढ़ महीने का बीच में गैप लग जाता है, इसके बाद में जाते हैं। तो हमने वो क्या पूरा ही टारगेट कर दिया है सौ परसेंट का कि जितने चैप्टर करवाए जाते हैं मैथ्स में, जितने चैप्टर है उसका नोट्स मिलेगा आपको, साइंस का मिलेगा आपको और हिंदी ग्रामर का, इतना तीन सब्जेक्ट का हमारे पास में उपलब्ध है, तीनों का अपन फ्री ऑफ कॉस्ट आपको दे रहे हैं, तो उसका भी लाभ उठाइएगा। अब चलिएगा ग्यारह नंबर क्वेश्चन से स्टार्ट कर देते हैं आज की क्लास। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, सिद्ध कीजिए किसी वृत्त के परिगत समांतर चतुर्भुज समचतुर्भुज होता है। सबसे पहले जो क्वेश्चन आपने पढ़ा है, क्वेश्चन को कम से कम एक बार नहीं आप दो बार पढ़ लेना। आंसर करने से पहले क्वेश्चन समझ में आना जरूरी है, हम क्या बना रहे हैं, क्या पूछा है। सबसे पहले एक वृत्त है, वृत्त के परिगत समांतर चतुर्भुज है। ये देखो अब समांतर चतुर्भुज का नाम आ गया नहीं, तो समांतर चतुर्भुज की आपने डेफिनेशन पढ़ी थी बच्चा, छठी क्लास में, सेवन्थ क्लास में, एट्थ क्लास में पढ़ते आ रहे हैं, तो वो काम आएगा या यहाँ पे। समांतर चतुर्भुज की कई बच्चों को दिक्कत आ जाती है कि समांतर चतुर्भुज क्या होता है, चतुर्भुज तो जान गए लेकिन समांतर क्या होता है, अब दिक्कत आ जाती है ऐसे।
हमने ये बना दिया, ठीक है। पूरा डिटेल से बताऊं आपको मैं। इस प्रकार समांतर चतुर्भुज होता है वह चतुर्भुज जिसकी आमने सामने की भुजा बराबर होती है, समांतर होती है, आमने सामने की भुजा बराबर होती है और समांतर भी होती है, उसे अपन क्या कहते हैं, समांतर चतुर्भुज कहते हैं। आमने सामने के कोण कोण भी क्या होते हैं, बराबर होते हैं और विकर्ण लंबाई में असमान होते हैं। जैसे ये बिंदु दे दिया P Q R S, स्पर्श बिंदु दे दी ए बी सी और डी, स्पर्श बिंदु दे दी। ओ अर्थ का क्या है, केंद्र है। तो सबसे पहले तो वही लिखेंगे दिया गया है, सबसे पहले तो वही लिखेंगे दिया है। क्या दे रखा है, दिया है ओ वृत्त का केंद्र है, ओ वृत्त का केंद्र है और ए, अच्छा ओ वृत्त का केंद्र है तथा वृत्त के परिगत, परिगत यानी चारों ओर, परिगत एक समांतर चतुर्भुज, समांतर चतुर्भुज S R Q P, S R Q P है। तब मैं यहां पे कुछ एक कंडीशन लिखूंगा, एस आर बराबर होगा पी क्यू के, कोमा एस पी बराबर होगा आर क्यू के। समांतर चतुर्भुज है तो आपको पता है आमने सामने की भुजा बराबर होगी, समांतर भी होगी, ठीक है। सिद्ध करना है, सिद्ध करना है P S S R Q P एक समचतुर्भुज, सम समचतुर्भुज है, यानी सभी भुजाएं बराबर हैं। एस आर क्यू पी एक समचतुर्भुज है। अब देखो उपपत्ति करने की आवश्यकता नहीं है इसमें, आ, रचना करने की आवश्यकता नहीं, सॉरी उपपत्ति तो करेंगे। उपपत्ति प्रूफ देखो किस प्रकार से होगा। मैं यहां पे लिखता हूं एस ए, एस ए बराबर है एस डी, ये बात मैंने लिखी है। एस ए बराबर है एस डी, किसी बाह्य बिंदु से खींची गई स्पर्श रेखा है और किसी भी बाह्य बिंदु से खींची गई स्पर्श रेखा हमेशा लंबाई में क्या होती है, बराबर होती है। इक्वेशन नंबर एक, आगे रीजन भी बताएंगे। किसी बाह्य बिंदु से खींची गई से खींची गई स्पर्श रेखा, किसी बाह्य बिंदु से खींची गई स्पर्श रेखा है। तो यहां पे क्या होगा, आर से खींचेंगे तो आर ए आर बी, इसी प्रकार से ऐसे लिख दो, इसी प्रकार से लगभग ऐसा क्वेश्चन हमने पिछली क्लास में किया था। आर ए बराबर R B equation number second, यहां से लिखेंगे पी से लिखेंगे तो पी सी बराबर पी डी इक्वेशन नंबर तीन, पी सी बराबर पी डी व क्यू सी बराबर क्यू बी इक्वेशन नंबर चार। अब समीकरण एक प्लस दो प्लस तीन प्लस चार से समीकरण नंबर एक प्लस दो प्लस तीन प्लस चार से सभी को जोड़ दें। जोड़ेंगे तो देखो क्या होगा, एस ए प्लस में ए आर प्लस में पी सी प्लस में क्यू सी, एक side L H S side एक तरफ जुड़ेगी और आर एच एस साइड एक तरफ जुड़ेगी। आर एच एस साइड हमारे पास में आ जाती है एस डी प्लस में पी सी प्लस में आर बी प्लस में B Q Q Q Q B Q B या बी क्यू लिख दें, एक ही बात है वैसे तो। अब देखो ये दो दो के पेयर बना रहा हूं मैं, वापस पेयर बनाएंगे जैसे कि पीछे क्वेश्चन किया था ऐसा, एस ए प्लस में ए आर प्लस में पी सी प्लस में क्यू सी बराबर ये बनेगा एस डी प्लस में पी सी प्लस में आर बी प्लस में क्यू बी। तो ये क्या होगा, पूरा मान ये कितना हो जाएगा बताओ, एस ए ए आर पूरा एस आर होगा क्या, एस आर बराबर ये पी सी और क्यू सी पूरा पी क्यू होगा, बराबर नहीं प्लस में पी क्यू, ये एस है, S is equal to S D और डी पी, एस डी अच्छा डी पी या पी सी, गलता कर दिया, पी सी कहाँ से चला आ रहा है, पी सी थोड़ी ना यहाँ से, पी डी है, पी सी तो यहाँ पे आ गया, पी डी है यहाँ पे, पी डी है, ये भी पी डी है, तो ये पूरा क्या बनेगा, एस पी बनेगा, प्लस में आर बी और क्यू बी या बी क्यू, पूरा क्या बनेगा, आर क्यू बनेगा। ये देखो पूरा यहां से एस आर और पी क्यू बराबर है, एस आर और पी क्यू बराबर है, तो अपन यहां से देखो क्या प्रूव कर देंगे। अब ये साइड देखो, ये जो मैंने लिखा है यहां से देखना, अब आप सभी भुजाएं वैसे बराबर करनी है। सम चतुर्भुज क्या होता है, ये भुजा इसके बराबर हो जाएगी, ये भुजा इसके बराबर हो जाएगी, ये भुजा इसके बराबर हो जाएगी। तो यहां से लिख रहे हैं अपन एस आर को या तो पी क्यू में कन्वर्ट कर लो या पी क्यू को एस आर में कन्वर्ट कर लो। तो एस आर को पी क्यू में कन्वर्ट करते हैं, मैंने यहां से लिख दिया पी क्यू प्लस में P Q is equal to S P को आप आर क्यू में कन्वर्ट करो, तो यहां से लिखेंगे आर क्यू प्लस में ये है आर क्यू, और ये बात कहां से लिखोगे, इस प्रकार से आप बॉक्स बना के लिखेंगे, एस आर बराबर है पी क्यू, एस आर बराबर है पी क्यू और एस पी बराबर है आर क्यू। ये हमें दिया है, दिया गया है, दे रखा है, समांतर चतुर्भुज है तो दिया गया है, तो ये टू पी क्यू हो जाएगा, पी क्यू प्लस में P Q two P Q R Q R Q two R Q, two से टू कटेगा तो ये होगा पी क्यू बराबर आर क्यू। क्या हो गया, पी क्यू और आर क्यू, यानी ये भुजा इसके बराबर है, ये भुजा इसके बराबर है, लेकिन हमने तो बता रखा था ये भुजा इसके बराबर है, और हमने ये बता रखा था ये भुजा इसके बराबर है, तो ये भुजा इसके बराबर है जिसका मीन्स ये इसके बराबर है, और ये दोनों आपस में बराबर है तो ये इसके बराबर है और ये भी इसके बराबर है। इक्वेशन नंबर कौन सी बन गई है, इक्वेशन नंबर चार तो यहां से बना दी, पांच नंबर। इसलिए इसलिए ये अपन स्टार कर देते हैं, ये स्टार, इसलिए समीकरण स्टार व पांच से, स्टार व पांच से पी क्यू बराबर आर क्यू बराबर पी क्यू के बराबर क्या आया था एस आर, एस आर बराबर आर क्यू के बराबर क्या आया था P C, S P, S P, यानी चारों भुजाएं बराबर हैं, चारों भुजाएं बराबर हैं, अतः पी क्यू आर एस एक सम एक सम चतुर्भुज, एक क्या है सम चतुर्भुज है, एक सम चतुर्भुज है, हमें यही बताना था। Is that clear? समझ में आया क्या बताइए? इजी क्वेश्चन है और ऐसा क्वेश्चन हमने पिछली क्लास में भी कर लिया था, तो इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। इसके बाद में अपन बारह नंबर और तेरह नंबर क्वेश्चन भी स्टार्ट करेंगे, तो लीजिएगा स्क्रीनशॉट। अब देखिएगा ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन आ जाता है आपके पास में, चार सेंटीमीटर त्रिज्या का एक वृत्त के परिगत एक त्रिभुज ए बी सी इस प्रकार खींचा गया है कि रेखाखंड बी डी और डी सी जिसमें स्पर्श बिंदु डी द्वारा बी सी विभाजित है की लंबाइयां क्रम से आठ सेंटीमीटर और छह सेंटीमीटर है। देखिए आकृति दस पॉइंट एक चार जैसा कि बुक्स में दिखाई गई है। भुजाएं ए बी और ए सी ज्ञात करनी है, भुजा ए बी और ए सी ज्ञात करनी है। बढ़िया क्वेश्चन है, अच्छे से समझना है। सबसे पहले तो अपन डायग्राम बनाएंगे। क्वेश्चन नंबर बारह, एक वृत्त है, वृत्त के परिगत एक त्रिभुज है। पहले मैं अगर त्रिभुज बनाऊं तो अच्छा रहेगा, फिर इसके अंदर एक वृत्त बना लेंगे। तो ये आपको एक त्रिभुज दिया गया है और त्रिभुज के परिगत क्या है, एक वृत्त है। एक त्रिभुज है, त्रिभुज के अंत में एक क्या है, वृत्त है, या वृत्त के परिगत एक त्रिभुज है और त्रिभुज के अंतर्गत एक वृत्त है, ये बात है। तो अपन ने यहाँ पे ये बना लिया, वृत्त बना लिया, ये वृत्त है, ठीक। ये इसका सेंटर पॉइंट है ओ। इसकी त्रिज्या कितनी है, त्रिज्या चार चार सेंटीमीटर है, त्रिज्या चार सेंटीमीटर है। जबकि हमें दिया गया है ये बिंदु ए, ये बिंदु बी, ये बिंदु सी हमें दे रखा है, ये आठ सेंटीमीटर है, ये बिंदु डी दे दिया इसने, ये अपनी मर्जी से अपन मानेंगे, डी ई मान लिया और ये बिंदु मान लिया अपन ने एफ, ये आठ सेंटीमीटर दे रखा है। तो ये आठ सेंटीमीटर है तो किसी बाह्य बिंदु से खींची गई स्पर्श रेखा के लिए हमेशा बराबर होती है, तो ये भी कितना रहेगा, आठ सेंटीमीटर रहेगा। ये हमें सी डी का मान छः सेंटीमीटर दे रखा है, तो बताइए सी एफ का मान भी कितना रहेगा, छः सेंटीमीटर ही रहेगा। किसी बाह्य बिंदु से खींची गई स्पर्श रेखा की लंबाई ये हमने मान लिया, ये एक्स सेंटीमीटर है, तो ये कितना रहेगा, एक्स सेंटीमीटर है। और ये हमें दे रखा है इसकी त्रिज्या कितनी है, चार सेंटीमीटर है, चार सेंटीमीटर है, चार सेंटीमीटर है। अब हमें निकालना क्या है, ए सी और बी सी, नहीं ए सी और ए बी का मान ज्ञात करना है। सबसे पहले जो गिवन है वो लिख लेते हैं। दिया है बी डी बराबर आठ सेंटीमीटर, सी डी बराबर छः सेंटीमीटर, ये हमें दे रखा है। और वृत्त की त्रिज्या, वृत्त की त्रिज्या is equal to चार सेंटीमीटर है। अब देखो ए सी और ए बी कैसे ले गए हैं, अपन इसका त्रिभुज निकाल लें, त्रिभुज का क्षेत्रफल निकाल लें। कौन सा त्रिभुज है, ए बी सी त्रिभुज है, इसका अपन क्षेत्रफल निकालें। क्षेत्रफल निकालें तो एक तो अपन निकालेंगे हिरोन फॉर्मूले से। हिरोन फॉर्मूला आपने छोटी क्लासों में पढ़ा होगा, वो बता देंगे अगर नहीं पढ़ा है तो। और एक अपन अलग अलग त्रिभुज से निकालें। अगर मैं ए को ओ से मिला दूं, ये ओ वृत्त का केंद्र है, इधर लिख दूं मैं, यहाँ पे फिर मिलाएंगे। सी को अपन मिला दें ओ से और अपन ओ को मिला दें बी से, तो हमारे पास में तीन त्रिभुज प्राप्त हो जाते हैं। कौन कौन से, ये त्रिभुज प्राप्त हो जाता है विद्यार्थियों। एक तो ये हमारे पास में ए ओ सी, एक प्राप्त हो जाता है ओ सी बी, एक प्राप्त हो जाता है बी ओ ए, ये तीन त्रिभुज प्राप्त हो जाते हैं। तो तीनों त्रिभुजों का अगर अपन निकाल लें क्षेत्रफल और तीनों को जोड़ दें तो त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल आएगा। तो लिखते हैं त्रिभुज त्रिभुज ए बी ज्ञात करना है, वो लिख देते हैं पहले, ज्ञात करना है, ज्ञात करना है ए सी कोमा ए बी। अब देखिएगा त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल बराबर त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल बराबर हिरोन फॉर्मूले से बराबर बराबर, या ऐसे लिखूं मैं, हिरोन फॉर्मूले से त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल, हिरोन सूत्र से त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल। फॉर्मूला क्या रहता है हिरोन फॉर्मूले का? ये रहता है एस, एस माइनस में ए, एस माइनस में बी, एस माइनस में सी। और यहाँ पे आपने मान लिया, यहाँ पे आगे लिख देना माना ए एफ बराबर ए ई बराबर एक्स सेंटीमीटर, एक्स सेंटीमीटर ये आपने मान लिया। यहां एस क्या होता है? अर्ध परिमाप होता है, A plus B plus C बटा दो होता है, जबकि ए बी व सी त्रिभुज ए बी सी की भुजाएं हैं। क्या है अभी? भुजाएं हैं। ए बी सी क्या त्रिभुज ए बी सी की भुजाएं हैं, इसलिए ए का मान कितना हो गया, ये मान लें ए, ए बराबर ए सी है, ए बराबर क्या है ए सी, ए सी का मान कितना होगा छः प्लस में एक्स, ये छः है ये एक्स है, तो ये कितना होगा छः प्लस में एक्स सेंटीमीटर। ये हमने माना है और ये बाह्य बिंदु से खींची गई स्पर्शरेखा की लंबाई है, तो इसलिए ए एफ और ए ई हमेशा बराबर होगी। ये एक्स माना है तो ये ऑटोमेटिक एक्स हो जाएगी, लेकिन हमने तो यहाँ पे लिख दिया पूरा मान, ठीक है, छः सेंटीमीटर। बी आपने माना है ए बी के बराबर, ए बी कितना है आठ प्लस में एक्स, कितना है आठ प्लस में एक्स सेंटीमीटर। वह सी आपने माना है बी सी के बराबर, सी बराबर बी सी बराबर आठ प्लस में छः चौदह, कितना है चौदह सेंटीमीटर। अब ए बी सी के मान एस में रखने पे, ए बी सी के मान आप एस में रख दें, अब एस बराबर ए का मान कितना है छः प्लस में एक्स, छः प्लस में एक्स प्लस बी का मान कितना है आठ प्लस में एक्स, आठ प्लस में एक्स, और ये कितना है चौदह, ये कितना है चौदह। एस बराबर छः और आठ चौदह प्लस में एक्स प्लस में एक्स दो एक्स बटे, अरे यार चौदह कहाँ से आ गया, नीचे दो है ना, दो, A plus B plus C करना है, सी का मान कितना है चौदह है। अब ये जोड़ दो, छः और आठ चौदह, प्लस में x plus x दो एक्स प्लस में चौदह बटे दो, ये क्या होगा s बराबर चौदह और चौदह अट्ठाईस प्लस में दो एक्स बटे दो, s का मान आएगा दो कॉमन आ गया, चौदह प्लस में x बटा दो, दो से दो कट जाएगा, s का मान कितना आएगा चौदह प्लस में x, चौदह प्लस में x, s का मान आ गया। वैसे अगर अपन इसमें एक तरीके से ये परि अर्ध परिमाप होता है, अर्ध परिमाप को अपन सेंटीमीटर में, यानी लंबाई है एक तरीके से, लंबाई को अपन यहाँ पे सेंटीमीटर देगा तो सेंटीमीटर लगा सकते हैं। हम्म ये मान है ही सूत्र से, सूत्र से सारे मान रख दें सूत्र के अंदर। S का मान कितना है चौदह प्लस एक्स, अब यहाँ पे S के S में से एक घटाना है, S में से एक घटाना है तो घटा देते हैं। S का मान कितना है चौदह प्लस एक्स, ब्रैकेट छोटे ब्रैकेट में माइनस में छोटे ब्रैकेट में ए का मान घटाएंगे, ए का मान कितना है छः प्लस में एक्स, छः प्लस में एक्स, और यहाँ पे क्या है गुणा में है ना, हाँ ये है चौदह प्लस एक्स, चौदह प्लस एक्स माइनस में बी का मान कितना है, बी का मान आठ प्लस में एक्स है, कितना है आठ प्लस में एक्स है, और आगे लिखें तो इसके नीचे लिख दूं क्या फिर, चौदह प्लस एक्स बहुत बड़ा ही गया, माइनस में कितना है बी सी का मान, बी सी यानी सी है, सी यानी चौदह है, तो माइनस में चौदह, ये हो गया। तो रूट के अंदर ये आएगा चौदह प्लस एक्स, चौदह प्लस एक्स माइनस में चौदह में से माइनस के अंदर करेंगे तो ये माइनस ये माइनस, चौदह में से छः जाएंगे तो आठ बचेगा, कितना आठ, एक्स एक्स कट जाएगा। चौदह प्लस एक्स माइनस में आठ माइनस में एक्स, एक्स से एक्स कटेगा, चौदह माइनस में आठ छः बचेगा, चौदह माइन प्लस में एक्स माइनस में चौदह, ये एक्स बचेगा, कितना बचेगा एक्स बचेगा। Is that clear? ये क्या बनेगा अड़तालीस, तो ये हो चौदह गुण चौदह प्लस में एक्स और ये हो गया छः अट्ठे अड़तालीस एक्स, कितना आ गया अड़तालीस एक्स आ गया। अब कुछ बाहर आ रहा है मान, देखते हैं मल्टीप्लाई करते हैं, अड़तालीस और चौदह इसमें से अगर बाहर निकाल लें सोलह को, सोलह तो अड़तालीस होते हैं ना, चलो एक बार इतना ही रहने दें, बाद में स्क्वायर कर देंगे। इक्वेशन नंबर इसको देते हैं अपन, कोई दिया है ऊपर इक्वेशन नहीं दिया तो एक नंबर इक्वेशन कर देते हैं इसको। अब ये हम हमारे पास में इसका क्षेत्रफल आ गया, किसका, त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल आ गया। अब त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल आ गया। ये एक दूसरे तरीके से मैंने आपको बताया था हिंट के माध्यम से कि ये त्रिभुज ए ओ सी प्लस में ओ ए ओ बी प्लस में बी ओ सी, तीनों का क्षेत्रफल अगर जोड़ दें त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल बनता है क्या। इसी प्रकार से यहां से मैं एक बार नीचे से ही लिखना प्रारंभ कर देता हूं, यहां से लिखना प्रारंभ कर दें, एक बार लाइन मत खींचो। इसी प्रकार से इसी प्रकार से त्रिभुज त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल बराबर त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल बराबर लिखेंगे त्रिभुज ए ओ सी का क्षेत्रफल plus A O C plus A O B plus में त्रिभुज ए ओ बी का क्षेत्रफल प्लस में त्रिभुज बी ओ सी का क्षेत्रफल, बी ओ सी का क्षेत्रफल, सभी का जोड़ दो। त्रिभुज का क्षेत्रफल होता है एक बटा दो आधार गुणा ऊंचाई, एक बटा दो आधार क्या है ए सी, क्या है ए सी गुणा ऊंचाई क्या है त्रिभुज की हाइट, जो परपेंडिकुलर होता है वही हाइट होती है। तो आप जानते हैं त्रिज्या और स्पर्शरेखा के साथ में परपेंडिकुलर है, त्रिज्या और स्पर्शरेखा के साथ में परपेंडिकुलर, ये भी परपेंडिकुलर है, तो ये आपकी ऊंचाई हो जाएगी एफ ओ ओ या ओ एफ प्लस एक बटा दो, कौन सा किया है, अच्छा ऊपर वाला गया ए बी, आधार होगा ए बी गुणा ओ ई प्लस एक बटा दो ये होगा बी सी, क्या होगा बी सी गुणा ओ डी, क्या होगा ओ डी हो जाएगा। ये रख दें मान एक बटा दो, ए एफ कितना है छः प्लस में एक्स, छः प्लस में एक्स प्लस ओ प्लस नहीं है मल्टीप्लाई है यहाँ पे, गुणा कितना है चार प्लस एक बटा दो ए बी का मान कितना है आठ प्लस में एक्स, आठ प्लस में एक्स गुणा ओ ई का मान कितना है चार है क्या, प्लस एक बटा दो, ये है चौदह गुणा ये कितना है चार, दो से काट दें, दो से काटेंगे तो दो बार कटेगा, दो से काटेंगे तो चार बार है, चार है तो दो बार कटेगा, दो का अंदर गुणा बारह प्लस में दो एक्स, दो से काटेंगे चार कट गया, दो बार दो बार कटेगा, दो का गुणा अंदर आठ दूनी सोलह प्लस में दो एक्स प्लस दो से काटेंगे चार बार कटेगा, आ, दो बार कट जाएगा चार, चौदह दूनी अट्ठाईस आ जाएगा। इसको जोड़ दो कितना आएगा बारह और अट्ठाईस तीस चालीस चालीस पचास छप्पन, कितना आएगा छप्पन प्लस में दो एक्स और दो एक्स चार एक्स। इक्वेशन नंबर दो। अब दोनों ही त्रिभुज ए बी सी के क्षेत्रफल है इक्वेशन नंबर एक और दो में, दोनों को बराबर कर देंगे। समीकरण एक व दो से दोनों बराबर है क्योंकि त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल ये और त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल ये, दोनों बराबर होंगे। क्या होगा छप्पन प्लस में चार x is equal to root के अंदर चौदह प्लस में एक्स और ये होगा अड़तालीस एक्स, और बोथ साइड अगर अपन स्क्वायर कर दें, बराबर करने के बाद में स्क्वायर क्यों करेंगे, ये रूट हटाने के लिए करेंगे, तो ये हमारे पास में बनेगा छप्पन प्लस चार एक्स का स्क्वायर, ये बनेगा चौदह प्लस एक्स और ये बनेगा अड़तालीस एक्स। ये कितना है अड़तालीस है, इस स्क्वायर से ये रूट हट जाएगा। अब देखो इसमें से क्या कॉमन आ रहा है, इसमें से चार कॉमन आ रहा है, चार कॉमन आएगा तो बाहर सोलह के रूप में आएगा क्योंकि स्क्वायर है इसलिए आएगा। तो यहां से आपने इसमें से चार निकाल लिया और इसमें से चार निकाल लिया, तो चार आएगा तो सोलह के रूप में आएगा क्योंकि स्क्वायर है, यानी चार का स्क्वायर बाहर आएगा। यहाँ पे कितना बचेगा चौदह प्लस यहाँ पे कितना बचेगा एक्स, इसका स्क्वायर है, ये है चौदह प्लस में एक्स और ये कितने हैं अड़तालीस एक्स। ये देखो एक स्क्वायर इससे कट जाएगा, एक पावर से कट जाएगा, सोलह से काटेंगे सोलह एकम सोलह और सोलह तीय अड़तालीस, तो ये रिजल्ट कितना आएगा देख लो यहाँ से चौदह प्लस में एक्स, यहाँ से आएगा चौदह प्लस में एक्स बराबर, इधर बच गया ये तो कट गया, सोलह तीन अड़तालीस, तीन एक्स बचा है, कितना बचा है तीन एक्स, ये एक्स इधर जाएगा तो ये हो जाएगा चौदह is equal to तीन एक्स माइनस में एक्स बराबर बराबर बाद में लिखेंगे, तो ये बन गया हमारे पास में चौदह बराबर तीन एक्स में से एक्स जाएगा तो दो एक्स, इन एक्स का मान कितना आएगा चौदह बटे दो यानी सात सेंटीमीटर। हमने क्या माना था एक्स, क्या माना था हमने ए एफ माना था, ए ई माना था। अब हमें निकालना क्या है, एक्स का मान तो आ गया हमारे पास में, क्या आ गया एक्स का मान तो आ गया। अब क्या हो जाएगा ए एफ, ओहो ए एफ नहीं A C, A C is equal to x plus में छः, एक्स का मान कितना है सात है, तो ए सी का मान सात प्लस में छः बराबर तेरह सेंटीमीटर। वह ए बी का मान कितना है एक्स प्लस में आठ, तो ये हो जाएगा ए बी का मान होगा सात प्लस में आठ सेंटीमीटर, यानी ए बी का मान होगा सात और आठ पंद्रह सेंटीमीटर। एक तो आंसर आएगा ये, एक आंसर आएगा ये। ए सी का मान कितना आ गया, ए सी का मान सात और छः तेरह सेंटीमीटर आ गया। ए बी का मान हमें पूछा है, ए बी का मान पूछा है हमें, तो ये हो जाएगा आठ सात पंद्रह सेंटीमीटर होगा। ये बताओ क्वेश्चन ज़्यादा हार्ड है क्या? त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालना है, हीरोन फॉर्मूला याद रखना है, एस यहाँ पे अर्ध परिमाप होता है, ए बी सी तीनों भुजाएं हैं, दो का भाग लगा दिया अर्ध आधा हो गया, ए बी सी त्रिभुज की तीन भुजाएं हो गई। ये आपने ए मान लिया, ए मान लिया, बी मान लिया, अलग अलग मान सकते हैं, गलत नहीं होगा, सही होगा। त्रिभुज ए बी सी का तीनों का क्षेत्रफल अपन ने जोड़ दिया, इन तीनों का छोटे छोटे जो त्रिभुज बन रहे हैं इसके अंदर तीनों का निकाल के तीनों को जोड़ दिया, त्रिभुज ए बी सी का बनेगा। दोनों को बराबर कर दिया, दोनों तरफ स्क्वायर कर दिया, स्क्वायर से रूट हट जाएगा। फिर इसमें से हमने चार बाहर निकाल लिया, चार स्क्वायर के रूप में आएगा, सोलह के रूप में बाहर आ जाएगा, सोलह एकम सोलह, सोलह तीन अड़तालीस, इसको सोलह से काट रहे हैं वही नीचे, ये जो नीचे ऊपर है उसमें कंफ्यूज मत हो जाना। तो समझा रहा हूँ वो ध्यान लगा के समझेंगे तो दिक्कत नहीं रहेगी, फिर लिखोगे ना आप स्क्रीनशॉट लेके फिर दिक्कत हो जाएगी। तो पहले समझ ले, लिया करो अच्छे से, साथ में नोट करते हैं तो फिर दिक्कत हो जाती है। तो अब इसका लीजिएगा स्क्रीनशॉट। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अब देखिएगा स्टूडेंट लास्ट और फाइनल क्वेश्चन तेरह नंबर क्वेश्चन है, सिद्ध कीजिए कि वृत्त के परिगत बनी चतुर्भुज की आमने सामने की भुजाएं केंद्र पर संपूरक कोण अंतरित करती है। संपूरक कोण समझ गए एक सौ अस्सी डिग्री। अब देखो सबसे पहले अपन डायग्राम बनाएंगे। ये हमने बना लिया एक वृत्त, ये वृत्त में हमने खींच दी स्पर्श रेखा, ये भी हमने एक स्पर्श रेखा खींच दी। आमने सामने की भुजा द्वारा, आमने सामने की भुजा के द्वारा केंद्र पर जो कोण अंतरित किए जाते हैं, ये ऐसे अंतरित, अपन इसको आगे वाले भाग को मिटो देते हैं। तो ये इसका नाम भी करना है, नाम दे दिया हमने पी क्यू आर एस, ये केंद्र बिंदु ओ है, यानी इसको अगर मिलाएं अपन, ये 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 इस प्रकार से। तो देखो हमें बताना क्या है, दोबारा पढ़ लेते हैं। सिद्ध कीजिए वृत्त के परिगत बनी चतुर्भुज की आमने सामने की भुजा के द्वारा केंद्र पर अंत, केंद्र पर भुजाएं द्वारा केंद्र पर कोण संपूरक कोण अंतरित होता है। ये केंद्र ओ मान लिया आपने, ओ है, ये कोण और ये कोण, इन दोनों कोणों का मान कितना होता है? आ, क्या लेके आना आपको, एक सौ अस्सी डिग्री लेके आना है, अस्सी डिग्री, एक सौ अस्सी डिग्री लेके आना है, इन संपूरक लेके आना है। Dash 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 dash, इसको साइड में करके अपन कर देते हैं डैश डैश, इसको मिला देते हैं, ये रचना से करेंगे बाद में काम। ये हो गया हमारे पास में ए बी सी डी। अब देखिएगा जनाब, अपन पहले तो लिख लेते हैं जो गिवन है वो दिया है। ओ केंद्र वाला एक वृत्त है, सर्कल है, जिसके परिगत एक चतुर्भुज पी क्यू आर एस है, एक चतुर्भुज पी क्यू आर एस है तथा स्पर्श बिंदु स्पर्श बिंदु A B A comma B comma C comma D है, स्पर्श बिंदु ए बी सी डी है। अब हमें सिद्ध करना है, सिद्ध करना है एंगल, या तो ये कर दे या ये कर दे, कोई जरूरी नहीं कि ये ये एंगल ये एंगल संपूरक करें, ये वाला और ये वाला भी कर सकते हैं। लिखो angle S O R plus angle P O Q is equal to एक सौ अस्सी डिग्री। ये हमें सिद्ध करना। रचना से देखो, रचना में रचना में क्या करेंगे, ओ को क्रमशः ए बी सी व डी से मिलाया मिलाया। अब देखो उपपत्ति में, प्रूफ में देखो, अपन ये दो कोई त्रिभुज लेते हैं, कौन से? ये वाले, ये वाले दो त्रिभुज लेते हैं। त्रिभुज कौन कौन सा? ए क्यू ओ व त्रिभुज बी क्यू ओ में ओ क्यू ओ क्यू बराबर है, ओ क्यू बराबर है, ओ क्यू क्या है? उभयनिष्ठ, उभयनिष्ठ है। और यहां से लिखेंगे ओ ए बराबर ओ बी क्या है? वृत्त की त्रिज्या है, वृत्त की त्रिज्या है। और ये लिख देंगे क्यू ए बराबर क्यू बी, क्यू ए बराबर क्यू बी। ये है स्पर्श रेखा बाह्य बिंदु से, बाह्य बिंदु से खींची स्पर्श रेखा, खींची स्पर्श रेखा है, बाह्य बिंदु से खींची गई स्पर्श रेखा है। इसलिए त्रिभुज ए क्यू ओ सर्वांगसम है त्रिभुज बी क्यू ओ। कौन से रूल से? साइड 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 से, साइड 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 से। या अपन इसको कर सकते हैं hypotenuse R H S, R H S side आपने पढ़ा कौन सा है? R H S right angle. अच्छा आर एच एस चलो छोड़ो, राइट एंगल से हमने नहीं किया है, राइट एंगल से तो हमने पिछले क्वेश्चन में किया है, इसको छोड़ दो, साइड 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 से ही कर देना। अब यहां से दोनों त्रिभुज सर्वांगसम हो गए। सर्वांगसम त्रिभुजों के संगत कोण बराबर होते हैं, संगत कोण बराबर होते हैं। अब मैं यहाँ पे एंगल बना रहा हूँ, एक तो ये एंगल और एक ये एंगल, दोनों बराबर हो गए। इसको मैंने नाम दे दिया एक, इसको दे दिया दो, ये अलग से बनेगा तीन, ये बनेगा अलग से चार, ये बनेगा पाँच, ये बनेगा छः, ये बनेगा सात और ये अंदर की तरफ बनेगा आठ। आठ कोण बनेंगे। तो यहाँ पे इसलिए एंगल ए ओ क्यू बराबर है एंगल क्यू ओ बी, यानी अपन कह सकते हैं एंगल एक बराबर एंगल दो। एंगल एक और दो क्या होंगे, बराबर होंगे। इक्वेशन नंबर एक। इसी प्रकार से इसी प्रकार से ये ये दोनों त्रिभुज सर्वांग सम होंगे। देखो प्रत्येक बार आपको ऐसे सर्वांग सम करने की आवश्यकता नहीं, इसी प्रकार से लिख दिया ना तो आगे काम चल जाएगा। एंगल तीन बराबर होगा एंगल चार के, इक्वेशन नंबर दो। आगे देखो एंगल पांच बराबर होगा एंगल छह के, इक्वेशन नंबर तीन। और एंगल सात प्लस प्लस नहीं बराबर सात बराबर होगा एंगल आठ के, इक्वेशन नंबर चार। अब अपन जानते हैं कि एक वृत्त के केंद्र पे कितनी डिग्री का एंगल बनता है, तीन सौ साठ डिग्री का। अब वृत्त के केंद्र पर अंतरित कोण is equal to तीन सौ साठ डिग्री, और केंद्र पे अंतरित कोण कौन कौन से हैं बता सकते हो आप? ये बता सकते हैं एंगल एक प्लस एंगल दो प्लस एंगल तीन प्लस एंगल चार प्लस एंगल पाँच प्लस एंगल छः प्लस एंगल सात प्लस एंगल आठ is equal to तीन सौ साठ डिग्री। आठ कोण बन रहे हैं, आठों का योग कितना होगा, तीन सौ साठ डिग्री होगा। एक से एक और दो बराबर है, एक और दो बराबर है तो दो के बराबर एक है तो दो की जगह एक रख देंगे इक्वेशन नंबर एक से। तो एंगल एक प्लस एंगल एक प्लस तीन और चार है, हमें इस इसका सम लेके आना है पाँच चार और एक आठ में, तो हमें पूरा क्वेश्चन एक आठ और चार पाँच में चेंज करना है, चार पाँच में चेंज करना है। तीन के इसके बराबर है, चार के बराबर है, तो हमने लिख दिया चार प्लस चार प्लस पाँच और छः बराबर है तो छः को पाँच में कन्वर्ट कर दें, पाँच को तो पाँच में रहने दें और ये आ जाएगा पाँच प्लस एंगल सात को आठ में कन्वर्ट कर दें, सात को तो सात रहने दें लेकिन सात आठ के बराबर देख लो, सात आठ के बराबर है तो इसकी जगह भी अपन सात रख सकते हैं, is equal to तीन सौ साठ। अब सारे दो दो कोण है, दो कॉमन आ गया, एंगल एक प्लस एंगल चार प्लस एंगल पाँच प्लस एंगल छः तो नहीं है सात है, तो एंगल सात is equal to तीन सौ साठ डिग्री। तो देखो दो एंगल कॉमन आ रहा है, दो बाहर कॉमन आ रहा है, एंगल एक प्लस आठ सात को आठ में कन्वर्ट करें, सात को आठ में कन्वर्ट करें, हमें आठ चाहिए सात नहीं चाहिए, तो ये आठ हो जाएगा। यहाँ पे एंगल एक प्लस एंगल आठ प्लस एंगल चार प्लस एंगल पाँच is equal to तीन सौ साठ डिग्री। अब ऊपर की तरफ लिख दूं मैं, दो इधर जाएगा तो तीन सौ साठ के दो भाग में जाएगा, एक सौ अस्सी बनेगा। एंगल एक और दो का सम क्या है, पी ओ क्यू है क्या, angle P O Q plus में चार और पांच का सम क्या है, S O R, angle S O R तीन सौ साठ दो गुणा में था भाग में चला गया। Angle P O Q plus angle S O R बराबर एक सौ अस्सी डिग्री। कितना होगा, एक सौ अस्सी डिग्री होगा। देखो एक बार के लिए S O R P O Q एक सौ अस्सी डिग्री है, एच पी, यही हमें प्रूव करना था। तो ये क्वेश्चन कंप्लीट हो चुका है, कोई दिक्कत बताओ कमेंट करके। इजी क्वेश्चन है, एक जैसे ही क्वेश्चन है, तो इसका लीजिएगा स्क्रीनशॉट और इसके साथ में हमारी ये एक्सरसाइज भी कंप्लीट हो जाती है दस पॉइंट दो, यानी ये हमारा दसवां चैप्टर कंप्लीट हो जाता है। अब इसके बाद में एग्जाम्पल बचे हुए हैं वो नेक्स्ट क्लास से स्टार्ट कर देंगे, तो इसके एग्जाम्पल भी जल्द ही कंप्लीट करके ग्यारह नंबर चैप्टर हमने पढ़ रखा है, बस बारह नंबर चैप्टर स्टार्ट करेंगे। बारह नंबर के बाद में तेरह चौदह पंद्रह पंद्रह हमने कर रखा है, चौदह बचा हुआ है, बारह तेरह चौदह और इसके बाद में हमारा बचा हुआ है तीसरा, बस चार ही चैप्टर बचे हुए हैं। यानी लगभग ये चैप्टर होने के बाद में हमारा ग्यारह चैप्टर कंप्लीट हो जाएंगे। टोटल पंद्रह हैं तो ग्यारह कंप्लीट हो जाएंगे, चार ही बचेंगे, तो चार वो जल्दी जल्दी अपन कर लेंगे। तो क्लास कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं, अच्छी लगी हो तो सभी स्टूडेंट लाइक और शेयर करेंगे। अगर चैनल पे कोई विद्यार्थी नया है तो वो चैनल को सब्सक्राइब करके पास में लगी बेल आइकन को दबा लें ताकि प्रत्येक क्लास का नोटिफिकेशन आपके पास में पहुंचता रहे और आप तुरंत उसका लाभ उठा लें। तो चलिएगा विद्यार्थी, आज की क्लास में इतना ही, नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे कुछ नए के साथ। जय हिंद, जय भारत।